मैं सुहागन रहूं सात जन्मों तलक, मुझे चूड़ियां खनकी खनकाने वाले आ गए। साजन मेरा उस पार है।
Good morning everyone, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का मेरे इस teej vlog में। और आज है हरियाली तीज, तो आप सभी बहनों को मेरी तरफ से इस हरियाली तीज की बहुत सारी शुभकामनाएं। भोलेनाथ और माँ पार्वती की कृपा सदैव आप सभी के सुहाग पर बनी रहे, आप सुहागन रहें, खुश रहें। और मैं हो रही हूँ अभी तैयार सुबह की पूजा के लिए। तो यहाँ पे सब कुछ पहन लिया है अच्छे से और देखिए मैं हो गई हूँ रेडी। तो बस कपड़े वगैरह जो भी थे, ज्वेलरी वगैरह वो सब पहन लिया है मैंने। बाकी जो मेकअप का है लिपा पोती वो नहीं की है। तो मैं यहाँ सबसे पहले ये लगा रही हूँ सनस्क्रीन, और आज बस इसी से काम चलाऊँगी क्योंकि मैंने ख़रीद तो सब कुछ रखा था। कल मैंने आपको दिखाया था फाउंडेशन क्रीम वगैरह सब मैं लेकर आई थी ख़रीद के, लेकिन गर्मी इतनी ज़्यादा है कि कुछ भी मैं फेस पर नहीं लगा सकती। मुझे बहुत ज़्यादा इचिंग होती है अगर मैं क्रीम वगैरह लगा लूँ तो, क्योंकि मेरी स्किन काफ़ी सेंसिटिव है, तो मैं कोई भी क्रीम अप्लाई नहीं कर सकती गर्मी के मौसम में ख़ासकर। और किचन में आपको पता है जब काम होता है तो मेकअप से काम नहीं चलता है, बिना मेकअप के ही काम अच्छा होता है। तो बस अभी सुबह की पूजा करूँगी। और मैंने लगा लिया है हिमालय का बेबी पाउडर और सनस्क्रीन, बस दो ही चीज़ें लगाई हैं फेस पे, इसके अलावा तीसरी चीज़ कुछ भी मैं नहीं लगाई हूँ, क्योंकि बार-बार मुझे फेस भी धोना पड़ता है, नहीं तो मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा इचिंग होती है। और ये मस्कारा है जो मैं कल लेकर आई थी, तो सब कुछ नया ही मैं यूज़ कर रही हूँ। और बस सिंदूर मेरे पास रखा हुआ था और लिपस्टिक वगैरह सब मैं नई लेकर आई थी। और जिसने मेरा कल का शॉपिंग वाला ब्लॉग नहीं देखा है वो जाके ज़रूर देख लीजिएगा, बहुत अच्छा ब्लॉग है वो भी। एंड यहाँ पे मैं अभी बाल कर रही हूँ अपने, थोड़ा बहुत जो भी हेयर स्टाइल रहेगा वो मैं बना लूँगी, जल्दीबाजी में ही कर रही हूँ, क्योंकि जैसे जैसे दिन निकलता जाएगा वैसे वैसे मेरी धड़कन जो है ना दिल की वो और ज़्यादा तेज़ होती जाएगी, क्योंकि ध्रुव उठ जाता है तो मुझे ये सब नहीं करने देगा। और मेरे हेयर आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा ब्लैक हो गए हैं मेहंदी लगाने के बाद भी। तो मेरे बाल हमेशा काले ही रहते हैं बचपन से ही, बिना डाई किए हुए ही, और बहुत अच्छी हेयर ग्रोथ होती है। जो मैं हेयर रूटीन अपना शेयर की थी, तो अगर आपको देखना है मेरा हेयर केयर रूटीन तो आप जाके ज़रूर देखना। अभी हाल फ़िलहाल में ही मैंने शेयर किया है, जो नए व्यूज़ व्यूअर्स हैं। तो फ़िलहाल मैं यहाँ लगा रही हूँ आई शेडो। तो शेडो तो ये मेरे पास पहले का ही रखा हुआ था, पेंसिल वाला ही मैं यूज़ करती हूँ क्योंकि इसके लगाने में आसानी रहती है। और ये रहा वो पेंडेंट जो मैं मंगाई थी मीशो से, और ये बहुत बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। एंड जैसा ये मैंने देखा था ना डीपी में, सेम वैसा ही है। तो अगर आपको ये परचेस करना है तो आप कर लेना, मैं भाई इसका लिंक जो है वो दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में।
और भी इसके कई सारे कलर थे, red colour, green colour, purple colour और भी बहुत सारे कलर थे, बहुत अच्छे अच्छे। तो मुझे तो फ़िलहाल ग्रीन ही चाहिए था क्योंकि तीज के लिए तो ग्रीन ही सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है।
रहा मेरा फुल एंड फाइनल लुक और आप सभी बहनों को मेरी तरफ से तीज की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं और भोलेनाथ माँ पार्वती सभी के सुहाग पर हमेशा अपनी कृपा बनाए रखें। तो आज के ब्लॉग में आप सभी का बहुत सारा स्वागत है मेरे। और अभी सुबह का टाइम हो रहा है, बस मैं जा रही हूँ अभी पूजा करने के लिए। तो पूजा करने के बाद उसके बाद मैं थोड़ा बहुत ध्रुव को देखूंगी, उसको नहलाना धुलाना भी होगा। वैसे तो मैं रेडी हो गई हूँ और उसको नहलाना धुलाने का जो काम होता है ये सब मुझे उतारना पड़ेगा ना। और मेरे कड़े कैसे लग रहे हैं मुझे ज़रूर बताना कमेंट में, देखिए। और इस बार ना मुझे मेहंदी भी बहुत ज़्यादा चढ़ी है, बहुत मेहंदी चढ़ी है सच में। तो आपको मेरा फाइनल लुक कैसा लग रहा है और खासकर जो मेरी साड़ी है, तो साड़ी तो मेरी बहुत ही प्यारी लग रही है, बहुत ही ज़्यादा। देखिए कितनी प्यारी लग रही है साड़ी, ये देखिए।
और हमारे यहाँ पे ये रिवाज होता है तीज के त्यौहार पे बहुत सारी महिलाएं ना व्रत करती हैं। तो वैसे तो आ, माता पार्वती और शिव जी की पूजा ही महत्वपूर्ण होती है इस व्रत में, और साथ साथ में पति का आशीर्वाद भी लेना ज़रूरी होता है क्योंकि सुहाग के लिए ही ये तीज का त्यौहार मनाया जाता है। और जो कुंवारी लड़कियां करती हैं वो अच्छा वर के लिए करती हैं व्रत। और मैं व्रत तो नहीं करती हूँ, लेकिन हाँ जब तक मैं भोग नहीं लगाती हूँ, ये सब खाना बना रही हूँ ना, तब तक मैं बिल्कुल खाली पेट ही रहती हूँ, कुछ भी नहीं पीती मैं, ना खाती हूँ। और ऐसा मतलब हमारे यहाँ शुरू से ही होता है। तो मैं अभी बस भोग थाली बनाऊँगी जिसमें मैंने आलू की सब्ज़ी बनने के लिए रख दी है क्योंकि हस्बैंड को आलू और टमाटर की सब्ज़ी सबसे ज़्यादा पसंद है। तो वैसे तो मुझे राजमा बनाना था आज, लेकिन मेरी हो गई थी रात को तबीयत ख़राब और आपको आवाज़ से भी पता लग रहा होगा क्योंकि आवाज़ बैठ गई थी, गर्मी इतनी ज़्यादा थी। जब मैंने मेहंदी लगवाई थी तो मैं बार बार नहा रही थी और कम से कम चार से पाँच बार मैं नहा ली थी, मतलब हद हो गई थी मेरे नहाने की क्योंकि गर्मी इतनी थी तो बार बार मुझे नहाना पड़ रहा था, तो इसीलिए मुझे सर्द गर्म हो गई थी और उसकी वजह से मेरी आवाज़ थोड़ी सी बैठ गई थी। फ़िलहाल तो मैंने दवाई ले ली है और यहाँ आलू की सब्ज़ी भी बन चुकी है, तो बस फटाफट से बनाऊंगी, ज़्यादा ज़्यादा नहीं बनाऊंगी, थोड़ा थोड़ा ही बना लूँगी। सब्ज़ी मैंने एक्स्ट्रा करके बनाई है क्योंकि शाम को भी हो जाएगी यही, तो आज खाना तो बनेगा नहीं शाम तक।
और मैंने यहाँ थोड़ा सा कद्दू बॉईल करके रख लिया था। ये वही कद्दू था जो मैं सांभर के लिए लेकर आई थी ख़रीद के, उसी में से थोड़ा सा मैंने बचा दिया था आज के लिए। तो बस यहाँ मैं बना रही हूँ ये कद्दू के गुलगुले। और हमारे यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट गुलगुले ही होते हैं तीज वाले त्यौहार में, क्योंकि इनसे ही भोग लगता है। और इसमें मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर और सौंफ डाल दिया है। सौंफ मैंने घर पे ही बना के रखी थी अपनी, मतलब पीस के आ, आ, मतलब साबुत जो सौंफ होती है उसको थोड़ा दरदरा पीस लिया था। और ये अच्छे से फेंटने के बाद ही मैं इसको बनाऊंगी। उधर मैंने ऑयल गरम करने रख दिया है और सब कुछ देसी घी में बनेगा। तो मैंने यहाँ आटा ले लिया है और आटे में इलायची पाउडर और थोड़ा सा डाल दिया है घी, और घी इसमें ज़रा ज़्यादा ही चलता है। तो मैं ये शक्कर पारे के लिए आटा लगा रही हूँ और बस अच्छे से इसका मोयन बना के फिर मैं इसको गूँथूँगी, टाइट सा डो बनाऊँगी इसका। तो इससे शक्कर पारे बहुत ही बढ़िया बनेंगे। और यहाँ तब तक मैं चढ़ा दूँगी गुलगुले बनने के लिए धीमी धीमी आंच में। तो इतने ये पकते रहेंगे, इतने मैं शक्कर पारे का आटा भी गूँथ लूँगी। तो देखिए सारे काम मैं हाथों हाथ ही कर रही हूँ और ये सारे काम मेरे सुबह जल्दी उठने की वजह से ही हो रहे हैं। और हस्बैंड भी जल्दी उठ गए थे, ध्रुव हमारे सो रहे थे अभी तक, तो उनके उठने से पहले पहले मैंने लगभग खाना तो अपना सारा बना बना ही लिया था। अब आप सोचिए कि सुबह मैं कितने बजे उठी होंगी। अब मैंने इतने से अच्छे से मैं रेडी भी हुई थी और इतने आप सबसे बात भी की थी और भी बहुत सारे घर के साफ़ सफाई, किचन की क्लीनिंग, ये सारे काम मैंने सुबह ही उठ के कर लिए थे। और मैं यहाँ लगा रही हूँ पूरी और कचौरी के लिए आटे का डो। तो इसमें मैंने सारे थोड़े थोड़े मसाले डाल लिए हैं और कस्तूरी मेथी डाल दी है। खाना सब बिना लहसुन प्याज का ही बनता है हमारे यहाँ तीज पे। और ये शक्कर पारे वाला जो आटा मैंने बताया था आपको, टाइट सा डो लगाना है, तो बस ये वही शक्कर पारे बन रहे हैं। तो मैंने मोटे मोटे ही काट दिए थे क्योंकि जल्दबाजी भी हो रही थी। उधर ध्रुव के उठने का थोड़ा सा मुझे इंतज़ार था कि अगर वो उठ गया तो मैं सब कुछ ये पेंडिंग करना पड़ेगा मुझे। तो अभी मैं यहाँ आलू भी देखिए सुबह ही मैंने बॉईल कर लिए थे, जब तक मैं नहाने गई थी आलू बॉईल करके रख करने के लिए रख गई थी, तो ये ठंडे कर लिए हैं मैंने। और कचौड़ी में हमेशा आलू आप उबाल के एक दो घंटे रख दीजिए, वही वाले आलू बहुत अच्छे लगते हैं। तो बस फटाफट से यहाँ भोग के लिए मैं पूड़ियाँ भी उतार लूँगी। और मैंने जो अग्निदेव होते हैं उनको मैंने सब कुछ देखिए अर्पित कर दिया है। थोड़ा थोड़ा आपको दिख रहा होगा, पूरी और पुए वगैरह जो भी होते हैं वो चढ़ा दिए थे। और उसके बाद मैंने लगा दिया था मंदिर में भोग। तो यहाँ पांच पुए पांच खजरे, इसको हम बोलते हैं शक्कर पारे। और उसके बाद कचौड़ी पूड़ी सब कुछ मैंने लेके और एक एक वाइट सबका तोड़ के भोग लगा दिया था। और फिर मैं यहाँ कर रही थी अब खाने की तैयारी, खाने के लिए बनाऊंगी क्योंकि हस्बैंड को लगी है भूख। तो वैसे तो उनको मैंने सुबह चाय और ब्रेड दे दिए थे और अभी वैसे और फिर मुझे भी खाना होता है, तो इसीलिए जब तक वो नहीं खाएंगे तब तक मैं भी नहीं खा सकती, क्योंकि ये जो तीज का त्यौहार होता है वो पतियों के लिए ही होता है स्पेशली। पति के नाम की मेहंदी, पति के नाम का श्रृंगार, और जो लोग शादीशुदा नहीं होती हैं वो महादेव के नाम का करती हैं सभी कुछ यानी।
महादेव के वर जैसा वर पाने के लिए ये किया जाता है। और जो महिलाएं होती हैं वो अपने पति को शिव का रूप मान के पूजती हैं आज के दिन, ऐसा कहा जाता है, मतलब ऐसा सुना है मैंने और कहानी में भी ऐसा ही होता है वैसे तो। और यहाँ पे मैं अभी बना रही हूँ आलू की कचौरियाँ। तो आलू की कचौड़ी सबसे ज़्यादा पसंद है हस्बैंड को, मुझे भी। और रही बात शक्कर पारे और गुलगुले की, तो ये हम बिल्कुल भी नहीं खाते हैं, सारे मैंने ध्रुव के लिए ही बनाए हैं, तो थोड़े थोड़े करके वो ही खा लेगा और जो बचेंगे वो गाय माता को ही जाएंगे। और कुछ मैंने पूजा में चढ़ा दिए थे, तो बिल्कुल थोड़े थोड़े बनाए हैं, ज़्यादा नहीं बनाए हैं मैंने। और लगभग इसमें मैंने कचौड़ी बनाई थी, छः सात ही कचौड़ी बनाई थी, इससे ज़्यादा नहीं बनाई थी। और यहाँ सारा खाना बन गया है, देखिए सब कुछ बना के रख लिया है मैंने। पूड़ियाँ यही बनाई हैं सारी, शाम तक हम लोगों को काफ़ी हो जाएंगी। और इधर मैं लगा रही हूँ अभी पतिदेव के लिए थाली, जिसमें दो कचौड़ी लगा दूँगी और फूली फूली तीन चार पूड़ियाँ लगा दूँगी। और अब कचौड़ी से जो आलू थे ना, वो चोखा मैंने थोड़ा सा बचा दिया था। ये चोखा पूड़ियों के साथ बहुत अच्छा लगता है। तो गीली और सूखी दोनों सब्जियां हो गई। तो गर्मी की वजह से मैंने ज़्यादा कुछ नहीं बनाया और इतना भी मुझे बहुत लग रहा था, तो इसीलिए मैंने बनाया है। यहाँ पे देखिए आप सबको दिखा देती हूँ। तो ये गुलगुले और शक्कर पारे हैं, आलू टमाटर की सब्ज़ी है, राइस है और ये सूखे आलू का चोखा एंड ये है पूरियाँ और कचौड़ी। तो बस इन लोगों ने लंच कर लिया था, ध्रुव ने भी कर लिया था और हस्बैंड ने भी। तो मैं अभी अपना काम निपटा रही थी, क्योंकि मुझे काम निपटा के खाना ही अच्छा लगता है। तो पहले तो सोच रही थी कि साड़ी चेंज कर लूँ और फिर अच्छे से नहा धो के फिर खाऊंगी, लेकिन हस्बैंड कह रहे थे कि झाड़ू पोछा बाद में कर लेना, पहले अपना खाना खा लो, सुबह से तुमने चाय वगैरह कुछ भी नहीं पिया है। तो मैंने कहा पहले मैं क्लीनिंग करूँगी घर को अच्छे से, उसके बाद ही आराम से बैठ के खाऊंगी। तो सारे काम मैंने निपटा दिए हैं और अभी मैं अपने लिए लंच कर रही हूँ। तो ये हस्बैंड की थाली है ना, इसी में ही मैंने अपने लिए खाना कर लिया था, क्योंकि थोड़ा थोड़ा इन्होंने बचा दिया था। आलू की सब्ज़ी थी और राइस थे और ध्रुव की आधी पूड़ी बची हुई थी। एंड ध्रुव को सबसे ज़्यादा पसंद आए थे शक्कर पारे, उसने काफ़ी सारे खा भी लिए थे। और ये चोखा बहुत टेस्टी लग रहा था आलू का। तो आ जाइए आप सब भी खाना खाने के लिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी खाना बना था। तो पूजा वगैरह का जो खाना होता है ना, वो सच में बहुत बहुत ही अच्छा बनता है और इसका जो स्वाद होता है वो लहसुन प्याज वाले खाने में भी नहीं होता है, इतना टेस्टी खाना होता है ये।
सभी कामों से निपटने के बाद मैंने किए थे थोड़े से अपने फ़ोटो शूट जो मुझे बहुत बहुत पसंद आए थे। एंड मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कीजिएगा, तो वहाँ पे आपको मेरे जो भी शॉर्ट वीडियो होते हैं वो भी देखने को मिलेंगे। एंड वैसे तो मैं वहाँ पे भी अपना मिनी ब्लॉग ही शेयर करती हूँ, लेकिन मेरी एक और आईडी है इंस्टाग्राम की जहाँ पे मैं अपने जो शॉर्ट वीडियो अपलोड करती हूँ, तो उसका लिंक भी मैं जल्दी आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए दोस्तों, आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। मैं मिलूंगी एक और ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, good bye and Har Har Mahadev.